Back to Shape Up Your Life वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक चीज़ क्लीर कर देना चाहती हूँ कि ये कोई sponsored वीडियो नहीं है, ये एक requested वीडियो है बहुत से वीवर्स जानना चाहते थे कि मैं बाथरूम टाइल्स की क्लीनिंग कैसे करती हूँ बाथरूम को आप कितना भी dry और clean रखें लेकिन एक टाइम के बाद hard water stains और dust की वज़ा से tiles dirty दिखने लगती है बहुत ही narrow space और corners में dirt इस तरह से stick हो जाती है कि उन्हें निकालना मुश्किल होता है कोई भी DIY cleaner बाथरूम टाइल्स की अच्छे से cleaning नहीं कर सकता सो पिछले 2 साल से मैं एक special tie cleaner का use कर रही हूँ जो की बहुत effectively काम करता है and yes ये एक chemical product है ये environment और health के लिए harmful हो सकता है अगर हम इसका use daily basis पे करते हैं तो बट एक बार इसके साथ कीगी cleaning के बाद 3-4 months तक इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती है kitchen counters को clean करना हो या फिर घर की dusting करनी हो मैं हमेशा DIY cleaner का ही use करती हूँ क्योंकि ये वो काम है जो daily और rapidly करने होते हैं सो किसी तरह के भी hard chemicals का use daily basis पे नहीं होना चाहिए सो आज मैं आपके साथ share कर रही हूँ tile cleaner और tap cleaner जिसको मैं पिछले 2 साल से use कर रही हूँ सो मैंने इस washroom को पिछले 10 से 15 दिन से proper clean नहीं किया है especially corners ताकि मैं आपको दिखा सकूँ कि ये cleaner किस तरह से काम करता है soap और shampoo की बज़ा से तो washroom sticky हो ही जाते हैं बट कुछ लोग washroom में oil का use भी करते हैं इसके लावा सबसे dirty लगते हैं hard water stains तो किसी तरह का कोई भी stain हो आपका washroom shine ही करेगा after using this cleaner और यह है वो cleaner magic moments यहां पर लिखा भी है Sarah clean rapid action tile cleaner और वाकिया ही इसका action बहुत rapid होता है मैं फिर से कह रही हूँ कि मेरा मकसद किसी भी brand को promote करना नहीं है तो आप किसी भी hardware की shop से कोई भी अच्छा tile cleaner लेकर try कर सकते हैं इसकी instructions सारे यहां पर लिखे हो हैं इसका price है 208 और एक bottle मेरी एक साल चल जाती है जबकि मेरे घर में 4 washrooms हैं बहुती कम लगता है यह और 200 में मेरे को एक साल के लिए अगर tile cleaner मिल जाए तो बहुत महंगा सौधा नहीं है मैं आपको इन products का link नहीं देख सकती हूँ क्योंकि मैंने इने खुद hardware की shop से बाई किया है इसे cotton के cloth पे लगा के भी tiles clean की जा सकती है लेकिन मैं इसे spray bottle में fill करके ही use करती हूँ ऐसा करने से मेरी cleaning ज़दा easy हो जाती है cleaner लगाने से पहले पानी के साथ हम washroom को अच्छे से गीला कर लेंगे तो just हमने इसको गीला करना है ज़्यादा पानी वहाँ पे नहीं होना चाहिए उसके बाद हम cleaner का spray करेंगे ये spray आप floor tiles पे, wall tiles पे कहीं पे भी कर सकते हैं जहां पी आप cleaning करना चाहते हैं लगा देने के बाद tiles cover की help से इसको फैला देंगे पूरे washroom में आप इसको अच्छे से एक बार rub कर दें तकि पूरा cleaner equally सब जगा पे फैल जाए फैला देने के बाद एक से दो मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ दें ज़ादा टाइम के लिए छोड़ने की ज़रूरत नहीं होती है एक से दो मिनट में ही अपना काम कर देता है दो मिनट के बाद उसी scrubber से आप tiles को scrub करना शुरू करेंगे scrub करते करते आप देखेंगे कि आपकी tiles कितनी clean होना शुरू हो गई है washroom की sides, corners को अच्छे से रब करें क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा गंगी होती है आप उसके लिए brush का इस्तेमाल भी कर सकते हैं so I think आप देख पा रहे हैं difference cleaning के पहले और cleaning के बाद अब यहाँ पे कोई भी stain आपको नजर नहीं आएगा और इस तरह से पानी के साथ इसे अच्छे से wash कर लें आपको क्लीन करने के लिए में यूज कर दे हूँ यहाँ पे टैपी CP Care अब टैप की हरतरा की प्रॉबलम के लिए यह बेस्ट क्लीनर है इसका प्राइज है 165 तो आप देख सकते हैं स्टेनलेस स्टील की जितनी भी टैप्स होती हैं हमारे घर में उनमें इस तरह के हार्ड वर्टर स्टेन्स जरूर आ जाते हैं जो कि देखने में बहुत ही जादा गंदे लगते हैं अगर मैं इनको डिटर्डन से भी साफ करती हूँ तो उतने क्लीन नहीं हो पाते जितने इस क्लीनर से हो जाते हैं तो कॉटन के कपड़े के ऊपर थोड़ा थोड़ा हम क्लीनर लगाते रहेंगे और इसके ऊपर रब करेंगे दो मिनट तक इसको छोड़ेंगे और इसके बाद साफ कपड़े से इसको साफ कर देंगे इसके साथ क्लीन करने के बाद हमारी टैप्स में नई टैप्स जैसी शाइनिंग आ जाती है बाद्रूम की रेग्लोर क्लीनिंग की बज़र से बहुत कम होता है कि ऐसे क्लीनर की जरूरत पड़े लेकिन 6 मन्त में अगर आप ऐसे क्लीनर को एक बार यूज़ कर लेते हैं तो आपका वाश्रूम हमेशा शाइन करता रहेगा अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक कीजेगा शेर कीजेगा और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को मिलती हूँ आपसे नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ तिल देन बाई टेक कियर और स्टे हल्दी